आज है 19 अगस्त और आज का मोस्ट Important Current Affairs लेकर आए हूं। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, football tournament UEFA super cup 2019 का खिताब किसने जीता है? यह खिताब जीता है लिवरपूल ने। चेल्सी को हराकर लिवरपूल ने चौथी बार यह खिताब अपने नाम किया है। लिवरपूल और चेल्सी ये दोनों इंग्लैंड के फुटबॉल क्लब हैं। ठीक है, यहाँ पे UEFA का फुल फॉर्म होगा union of European football association. अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य ने विलेज वॉलंटियर सिस्टम लॉन्च किया है? हाल ही में आंध्र प्रदेश ने विलेज वॉलंटियर सिस्टम लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य लोगों के घर तक बहत्तर घंटे के भीतर सरकारी सेवा उपलब्ध कराना है और इसी के तहत प्रत्येक गांव में एक गांव सचिवालय भी स्थापित किया जाएगा। आंसर है आंध्र प्रदेश। इसके बारे में जान लेते हैं। आंध्र प्रदेश की सीमा भारत के पांच राज्यों को छूती है, ओडिशा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु। गठन हुआ था एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। कैपिटल अमरावती। साक्षरता दर है सड़सठ दशमलव जीरो दो प्रतिशत। लिंगानुपात है नौ सौ तिरानवे। मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी। गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन। लोकसभा सीट 25, राज्यसभा सीट 11, विधानसभा सीट कुल एक सौ छिहत्तर है। एक सीट पर राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है। विधान परिषद है जिसकी सीट की संख्या अंठावन है। जिलों की संख्या तेरह। मुख्य न्यायाधीश हैं विक्रमनाथ, ये आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। राजकीय पशु है काला हिरन, राजकीय पक्षी है रामा चिलुका, राजकीय वृक्ष नीम और राजकीय फूल है चमेली। कुचिपुड़ी यहाँ का शास्त्रीय नृत्य है। वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क तथा पापीकोंडा नेशनल पार्क सभी आंध्र प्रदेश में है। श्री साइलम बांध, आलामाती बांध, बसवा सागर बांध, ये सभी बांध जो हैं कृष्णा नदी पर हैं। भारत ने फ्रैंकफर्ट में आयोजित junior track world cycling championship 2019 में टीम स्प्रिंट इवेंट में कौन सा पदक जीता है? भारत ने गोल्ड मेडल यानी स्वर्ण पदक जीता है। भारत ने junior track world cycling championship में ये पहली बार स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, फ्रैंकफर्ट ये शहर जो है जर्मनी में है। भारतीय टीम में एसो अल्बेन, रोनाल्डो सिंह, जेम्स सिंह और रोजित सिंह शामिल थे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय नौ वर्षीय बच्चे ने माउंट किलिमंजारो पर सफलतापूर्वक चढ़कर इतिहास रच दिया है? तो इस नौ वर्षीय बच्चे का नाम है अद्वैत भारतीय। ठीक है, अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी यानी अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट किलिमंजारो। इस पर इन्होंने चढ़कर इतिहास रच दिया है। इनका नाम है अद्वैत भारतीय। 2016 में ये माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप तक पहुंच गए थे, मात्र छः वर्ष की आयु में। ठीक है, माउंट किलिमंजारो जो है इसकी ऊंचाई है 19,341 फीट। मीटर की बात करें तो 5,895 मीटर। अफ्रीका के तंजानिया में ये पर्वत है, ठीक है। अच्छा, अद्वैत भारतीय ये कहाँ के हैं? ये पुणे महाराष्ट्र के हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने चार धाम परियोजना की मंजूरी दे दी है? तो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने चार धाम परियोजना की मंजूरी दे दी है। पर्यावरण कारणों की वजह से यह परियोजना रुका हुआ था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसकी मंजूरी दे दी है। इस परियोजना के तहत 900 किलोमीटर उच्च मार्ग का निर्माण कर चारों धार्मिक स्थानों को जोड़ा जाएगा, ठीक है। तो यही है चार धाम परियोजना। चारों धाम जो हैं ये कौन से राज्य में है? उत्तराखंड में है। बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री, इन्हें ही चार धाम के नाम से जाना जाता है। तो 900 किलोमीटर का सड़क निर्माण करके इन चारों धामों को जोड़ा जाएगा आपस में। सुप्रीम कोर्ट आंसर है, इसके बारे में जानिए। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 28 जनवरी 1950 में की गई थी। वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं रंजन गोगोई, ये छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं। वर्तमान में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? तैंतीस प्लस एक। पहले हुआ करती थी तीस प्लस एक, लेकिन अभी तीन न्यायाधीशों की बढ़ोतरी की गई है, तो तैंतीस प्लस एक न्यायाधीशों की संख्या है। मोट्टो है सुप्रीम कोर्ट का यतो धर्मस्ततो जया। हाल ही में भारत सरकार ने थार एक्सप्रेस के संचालन पर रोक लगा दी है। ये ट्रेन भारत पाक के किन दो जगहों को जोड़ती थी? मुनाबाव तथा खोखरा पार के बीच में ये ट्रेन चलता था, थार एक्सप्रेस। इन दोनों जगहों के बीच की दूरी 6 किलोमीटर है। मुनाबाव जो जगह है पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है, वही खोखरा पार भारत के राजस्थान के बाड़मेर जिले में स्थित है। सप्ताह में एक बार ये ट्रेन चलती थी। 1965 में भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ था, उस समय इस ट्रेन सेवा को रोक दिया गया था। फिर 41 साल बाद 18 फरवरी 2006 में इस ट्रेन सेवा को शुरू किया गया। फिर से इसे रोक दिया गया है। अब की बार अस्थायी रूप से रोका गया है, यानी आगे फिर ट्रेन नहीं चलेगा भारत और पाकिस्तान के बीच में। हाल ही में एक और ट्रेन चलती थी, समझौता एक्सप्रेस, वाघा तथा अटारी के बीच में। वाघा और अटारी के बीच की दूरी 3 किलोमीटर है, उसे भी रोक दिया गया है। समझौता एक्सप्रेस हफ्ते में 2 बार चलती थी, ठीक है। और समझौता एक्सप्रेस का संचालन कब शुरू हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में? 22 जुलाई 1976 को। यहाँ पे हम पाकिस्तान का बात किए हैं, इसके बारे में जान लेते हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच में जो सीमा रेखा है उसका नाम है रेड क्लिफ रेखा। पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी, प्रधानमंत्री हैं इमरान खान। वहाँ की जो संसद है उसका नाम है नेशनल असेंबली और मुद्रा का नाम है पाकिस्तानी रुपया।
किस मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2019 लॉन्च किया है? तो हाल ही में जल शक्ति मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 लॉन्च किया है। हाल ही में आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 लॉन्च किया है। वहीं जल शक्ति मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2019 लॉन्च किया है। डिफरेंट याद रखिएगा। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण जो है देश के छह सौ अंठानवे जिलों के 18,000 गांवों में यह सर्वेक्षण किया जाएगा। ठीक है, सभी मंत्रालय के मंत्री के बारे में जानेंगे। एक चीज़ यहाँ पे और जान लीजिए, आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ने हाल ही में एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है। उस एप्लीकेशन का क्या नाम है? Clean city. अब हम जानते हैं मंत्रालय के मंत्री कौन है उसके बारे में। वर्तमान में पर्यावरण मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर। आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री कौन है? हरदीप सिंह पुरी राज्य मंत्री हैं। जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के मंत्री कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सुर्खियों में रही सुप्रा योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? सुप्रा योजना जो है विज्ञान एवं इंजीनियरिंग अनुसंधान से संबंधित है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। यहाँ पे सुप्रा का फुल फॉर्म याद रखिएगा, scientific and useful profound research advancement इसका फुल फॉर्म होगा। हाल ही में रिजिया रहमान का निधन हो गया। वे किस देश की जानी मानी उपन्यासकार थीं? ये बांग्लादेश की जानी मानी उपन्यासकार थीं। हाल ही में इनका निधन हो गया है। इनका जन्म उन्नीस सौ उनचालीस में कोलकाता में हुआ था, लेकिन भारत का जब भी विभाजन हुआ था उस समय ये बांग्लादेश चली गई थी। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जैसे कि बोंग थेके बांग्ला, रोक्तर ओक्शोर। आंसर है बांग्लादेश। इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले ये जानिए कि बांग्लादेश की सीमा भारत के कितने राज्यों को छूती है। ये जानिए कि बांग्लादेश की सीमा भारत के कितने राज्यों को छूती है। पांच राज्यों को छूती है। कौन कौन से राज्य? वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। पांच राज्यों से इसकी सीमा लगती है। कैपिटल है ढाका, प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद, प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना। यहाँ की संसद का नाम है जातीय संसद और मुद्रा का नाम है टका। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने श्रमिकों के बच्चों के लिए अटल बिहारी वाजपेयी आवासीय स्कूल लॉन्च किया है? तो हाल ही में उत्तर प्रदेश की सरकार ने श्रमिकों के बच्चों के लिए अटल बिहारी वाजपेयी आवासीय स्कूल को लॉन्च किया है। ये स्कूल उत्तर प्रदेश के सभी 18 मंडलों में खोले जाएंगे। आंसर है उत्तर प्रदेश। इसके बारे में जानिए। उत्तर प्रदेश की सीमा भारत के आठ राज्यों को लगती है। कौन कौन से राज्य? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। एक केंद्र शासित प्रदेश से सीमा लगती है दिल्ली से, और एक कंट्री से भी नेपाल से इसकी सीमा लगती है।
गठन हुआ था 24 जनवरी 1950 को। कैपिटल लखनऊ। साक्षरता दर है सड़सठ दशमलव छः आठ प्रतिशत। लिंगानुपात है 912। मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। लोकसभा सीट 80, राज्यसभा सीट 31, विधानसभा कुल 404 है। एक सीट पर राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है। यहाँ पर विधान परिषद भी है। सीट की संख्या 100 है। जिलों की संख्या 75 है। गोविंद माथुर इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस, राजकीय पेड़ है अशोक, राजकीय फूल पलाश और राजकीय फल है आम। यहाँ का राजकीय मिठाई है jalebi. Dudhwa national park, Chandraprabha wild life sanctuary, Hastinapur wild life sanctuary तथा रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सभी उत्तर प्रदेश में है। रिहंद डैम गोविंद वल्लभ पंत सागर पर है। माता टीला डैम ये बेतवा नदी पर है। अगला क्वेश्चन है, ANZ ने चालू वित्त वर्ष 2019-20 के लिए भारत के विकास दर के पूर्वानुमान को 6.5% से घटाकर कितना कर दिया है? तो इसने अपने पूर्वानुमान को 6.5% से घटाकर 6.2% कर दिया है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। ठीक है, यहाँ पे ANZ यानी Australia and New Zealand banking group ने ये अनुमान लगाया है। ठीक है, हाल ही में कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं ने भी अनुमान लगाया है, जैसे कि IMF यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने अनुमान लगाया है कि भारत की विकास दर वर्तमान वित्त वर्ष में 7% रहेगी। वहीं एशियाई विकास बैंक के अनुसार भी 7% ही रहेगी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भी अनुमान लगाया है, इसके अनुसार भी 7% रहेगी भारत की विकास दर। वहीं फिच रेटिंग्स ने अनुमान लगाया है कि भारत की विकास दर 6.6% रहेगी। अगला क्वेश्चन है, उत्कृष्ट राजनीतिक रिपोर्टिंग श्रेणी में किसे प्रेम भाटिया पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में राजदीप सरदेसाई को प्रेम भाटिया पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है राजनीतिक रिपोर्टिंग श्रेणी में। ठीक है, वहीं पर्यावरण संबंधी रिपोर्टिंग श्रेणी में प्रेम भाटिया पुरस्कार दिया गया है ईशान कुकरेती तथा शारदा बाला सुब्रमण्यम को। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए लास्ट वीडियो का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, उत्तरी ध्रुव के ऊपर से उड़ान भरने वाली भारत की प्रथम एयरलाइंस कौन बन गई है? सभी लोगों ने आंसर सही दिया था, एयर इंडिया। दूसरा क्वेश्चन था, नीलकंठ निम्न में से किस राज्य का राजकीय पक्षी है? इसका भी आंसर सभी लोगों ने सही दिया था, ओडिशा सही आंसर था। अब आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री दामोदर गणेश बापट का 87 वर्ष की आयु में निधन हो गया, वे क्या थे? दूसरा क्वेश्चन है, रेड पांडा किस राज्य का राजकीय पशु है?